प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study With Pradeep में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग चैप्टर वाइज बॉटनी से इम्पोर्टेंट प्रश्नों को कर रहे हैं, जिसमें आज हम लोग जो इम्पोर्टेंट प्रश्न करने वाले हैं वह चैप्टर है आपका अनावृत बीजी, जिसे हम लोग Gymnosperms कहते हैं। Gymnosperms के यहाँ पे आज आपके 40 इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन लिए गए हैं, साथ में उसका डिस्क्रिप्शन भी रखा गया है, तो उन डिस्क्रिप्शन को भी करते हुए हम लोग आगे चलेंगे। गुड न्यूज़ ये है कि आपके साथ में यहाँ पे हिंदी में भी प्रश्न है और इंग्लिश में भी प्रश्न है, यानी सभी लोगों के लिए महत्वपूर्ण है और डिस्क्रिप्शन हिंदी में है। तो एक एक करके प्रश्नों को स्टार्ट करें। थोड़ा सा आपकी विजुअलिटी में प्रॉब्लम होगा, उस विजुअलिटी बढ़ा लीजिए। वीडियो हाई लेवल का पीडीएफ बना लिया गया और ये पीडीएफ यहाँ पे जब छोटा किया जा रहा तो क्लियर नहीं हो रहा है, ठीक है, तो कोई बात नहीं, उसको आप सेट कर लीजिए। और आपकी एक एग्जाम पॉइंट जो है आपके हिंदी वाली अपलोड की गई, उन्हें आप ज़रूर देखते रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं, पहले प्रश्न को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न दिया गया है, तरुण पत्तियां कुंडलित होती हैं। आपको बताना है तरुण पत्तियां यानी young leaves are coiled in, young leaves are coiled in Marsilea, fern, Cycas, उपरोक्त सभी। तो कौन सा सही आंसर होगा? तो आप कहेंगे उपरोक्त सभी में जो मार्सिलिया है, फर्न है, साइकस, इन सभी में क्या होता है, जो तरुण पत्तियां होती हैं वह कुंडलित होती हैं। पत्तियां तरुण अवस्था में कुंडलित होती हैं और इनमें कुंडलीदार रेशा, कौन सा रेशा पाया जाता है, सिराविन्यास पाया जाता है, कुंडलीदार सिराविन्यास पाया जाता है, जिसे आप सर्सिनेट विनेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? सर्सिनेट विनेशन कहते हैं। एक्चुअली में नॉर्मली हम लोग दो विनेशन पढ़ते हैं, एक रेटिकुलेट विनेशन पढ़ते हैं और एक पैरेलल विनेशन पढ़ते हैं, लेकिन कुछ और विनेशन होते हैं कंडीशन के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे आपका है सर्सिनेट टाइप का विनेशन पाया जाता है या कुंडलीदार सिरा विन्यास पाया जाता है। साबूदाना प्राप्त किया जाता है, साबूदाना प्राप्त किया जाता है साइकस से, पाइनस से, फर्न से, मांस से। Sago grains are obtained by the Cycas. Cycas revoluta के तने से साबूदाना या सागो प्राप्त किया जाता है जो कि स्टार्च होता है। परंतु वास्तविक व्यापारिक साबूदाना एक एंजियोस्पर्म, वास्तविक व्यापारिक साबूदाना एक एंजियोस्पर्म मेट्रोजाइलान से प्राप्त होता है। देखिए, चूंकि साइकस की संख्या कम है तो साइकस से कितना मिलेगा, ज़्यादा मिलता नहीं। तो कह रहा है कि साइकस रिवोल्यूटा के दाने से साबूदाना या सागो पाम तैयार किया जाता है जो कि स्टार्च होता है। परंतु वास्तविक व्यापारिक साबूदाना जो बेचा जाता साबूदाना फल फरार के रूप में आता है, चिप्स बनता है, वह साबूदाना एंजियोस्पर्म का एक पौधा है मेट्रोजाइलान से प्राप्त किया जाता है। याद रहेगा, मेट्रोजाइलान से प्राप्त किया जाता है।
साइकस सागो का स्रोत क्या होता है? तो आप कहेंगे साइकस सागो का जो स्रोत होता है वो है स्टार्च होता है। स्टार्च इसमें पाया जाता है और इसी के लिए इसका उपयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी जातियों से उत्पन्न नहीं होता? निम्नलिखित में से कौन पाइनस की जातियों से उत्पन्न नहीं होता? चिलगोजा, सागो, चीड़ की लकड़ी। तो चीड़ की लकड़ी सागो मिल जाएगा, लेकिन सागो जो है ये पाइनस से उत्पन्न नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद कह रहा है साइकस रिवोल्यूटा के तने से साबूदाना या सागो प्राप्त होता है जो कि स्टार्च यह पाइनस से प्राप्त नहीं होता, जबकि चिलगोजा व चीड़ की लकड़ी पाइनस से प्राप्त होती है। अनावृत यानी जिम्नोस्पर्म किसकी उपस्थिति में आवृत बीजी एंजियोस्पर्म से विमुक्त किए जा सकते हैं? पत्तियों के आधार पर, नग्न बीजों के आधार पर, फूलों के आधार पर, तनों के आधार पर। तो इनमें देखिए नग्न बीज पाया जाता है, जबकि एंजियोस्पर्म में नग्न बीज नहीं पाए जाते हैं। अनावृत बीजी यानी Gymnosperm समूह में सम्मिलित पौधों के बीज नग्न होते हैं, अर्थात ये पुष्पीय पौधों के बीजों के समान अंडाशय में बंद नहीं होते हैं। आवृत बीजी एंजियोस्पर्म में सम्मिलित पौधों के बीज अंडाशय भित्ति से ढके होते हैं। Gymnosperm है बीजी पौधे, द्विबीजी पत्र, नग्न बीजी और ये सभी, तो आप कहेंगे नग्न बीजी पौधे होते हैं। इफेड्रा निम्नलिखित में से किस समूह का पौधा है? इफेड्रा निम्नलिखित में से किस समूह का पौधा है? एंजियोस्पर्म का, Gymnosperm का, Pteridophyta का या Bryophyta का? तो आप जानते हैं इफेड्रा जो है वो किसका है? Gymnosperm का सदस्य होता है, आवृत Gymnosperm का सदस्य होता है। आगे आ जाएंगे, इफेड्रा आप अनावृत बीजी यानी Gymnosperm समूह का सदस्य है। औषधि रूप से यह सबसे महत्वपूर्ण Gymnosperm है। इससे इफेड्रिन नामक औषध प्राप्त की जाती है। इसका प्रयोग खांसी तथा जुकाम की दवा बनाने में किया जाता है। औषधि रूप से सबसे महत्वपूर्ण Gymnosperm कौन है? औषध के रूप में सबसे महत्वपूर्ण Gymnosperm कौन है? तो आप कहेंगे इफेड्रा होता है, जिससे दवा बनाई जाती है। प्रवाल मूल यानी कोरेलॉइड रूट निम्न में से किस पौधे में पाई जाती है? कोरेलॉइड रूट किस में पाई जाती है? तो आप कहेंगे साइकस में पाई जाती है। किस में पाई जाती है? साइकस में पाई जाती है। साइकस में प्रवाल मूल पाई जाती है जिसकी आंतरिक संरचना लगभग सामान्य जड़ जैसी ही होती है, परंतु उसमें द्वितीयक वृद्धि अनुपस्थित तथा सामान्य जड़ की तुलना में बहुत कम होती है। प्रवाल मूल का एक प्रमुख लक्षण कार्टेक्स के मध्य भाग में एक सुस्पष्ट शैवाली क्षेत्र की उपस्थिति है। कोरेलॉइड जड़ें पाई जाती हैं चीड़ में, लाइकोपोडियम में, साइकस में, ड्रायोप्टेरिस में। Coralloid roots are found in Pinus में, लोकोपोडियम में, साइकस में या ड्रायोप्टेरिस में। तो आप कहेंगे साइकस में कोरेलॉइड रूट पाई जाती है।
एक अनावृत बीजी की पत्ती में 16 गुणसूत्र हैं। एक अनावृत बीजी पत्ती में 16 गुणसूत्र हैं, तो इसके भ्रूणपोष में कितने गुणसूत्र होंगे? एक अनावृत जिम्नोस्पर्म है तो आधे हो जाते हैं गुणसूत्र, क्या हो जाते हैं? हैप्लॉइड सेल के जो सोमैटिक सेल होती है उसके आधे हो जाते हैं, तो यहाँ पे कितने हो जाएंगे? 8 हो जाएंगे। 16 था तो आधा कितना हो जाएगा? 8 हो जाता है। ठीक है, और उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पे, तो पूछ रहा है जिम्नोस्पर्म में भ्रूणपोष होता है। जिम्नोस्पर्म में भ्रूणपोष होता है, कैसा होता है? अगुणित होता है। कैसा होता है? अगुणित होता है, यानी सिंगल एन पाए जाते हैं। आगे बढ़ जाएंगे। Professor D D Pant ने अनावृत बीजी को बांटा है 4 विभागों में, 3 विभागों में, 6 विभागों में या 8 विभागों में। प्रोफेसर डी डी पंत है डिवाइडेड जिम्नोस्पर्म इनटू 3 डिवीजन। कितने डिवीजन में बांटा गया? 3। प्रोफेसर डी डी पंत ने आवृत बीजी पौधों को 3 विभागों में बांटा है, जिनमें कुल 9 वर्ग बनाए गए। साइकस रिवोल्यूटा बहुधा उगाया जाता है। साइकस रिवोल्यूटा बहुधा उगाया जाता है औषधि पौधों के लिए, सजावटी पौधों के लिए, तेल उत्पादन पौधों के लिए, काष्ठ उत्पादन पौधों के लिए। तो आप कहेंगे इनको उगाया जाता है ऑर्नामेंटल प्लांट के रूप में। साइकस रिवोल्यूटा को क्यों उगाते हैं? ऑर्नामेंटल प्लांट के रूप में उगाया जाता है, यानी सौंदर्य प्रसाधन के लिए इन्हें उगाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, एक यहाँ चला गया, option number B ornamental plant आपका सही आंसर हो जाता है। साइकस साइकेडेसी कुल से संबंधित एक जाति है जिसकी अधिक जातियां विश्व के विभिन्न भागों में पाई जाती हैं। इनमें से 9 जातियां भारत में पाई जाती हैं। साइकस रिवोल्यूटा भारत आने वाली जाने वाली एक जाति है जो मूल रूप से जापानी जाति है। इसे बहुत सुंदर आकार के कारण इसे सजावट के रूप में उपयोग किया जाता है। निम्न अनावृत बीजी संघों में से कौन सी गतिशील बीज अलग पादपों पर बीजांड तथा लघु बीजांडुनिक शंकु पैदा करता है तथा जिसका गूदेदार व लेपित बीज होता है? कोर्निफेरोफाइटा में, साइकेडोफाइटा में, नीटोफाइटा में या इनमें से कोई? Which one of the following gymnosperm phyla produce motile sperm bears ovulate and microsporangiate cones on the separate plant and has fleshy coated seed? Coniferophyta, साइकेडोफाइटा, नीटोफाइटा और नन। तो आपका क्या था? साइकेडोफाइटा। जिम्नोस्पर्म संघ के साइकेडोफाइटा वर्ग में गतिशील बीज पृथक पृथक पौधे पर माइक्रोस्पोरेंजिया तथा मेगास्पोरेंजियम का विकास तथा गूदेदार तथा लेपित बीज का निर्माण करता है। निम्न में से कौन सा जीवित जीवाश्म है? साइकस, पाइनस, सेलेजिनेला, ये सभी। Which one of the following is the living fossil? कौन सा लिविंग फॉसिल है? तो आप कहेंगे साइकस है, पाइनस है, सेलेजिनेला है, तो आप कहेंगे साइकस आपका सही आंसर है। साइकस जिंकगो बाइलोबा तथा सिकोआ नामक पौधों की जीवित जीवाश्म कहा जाता है क्योंकि ये पौधे कम संख्या में पाए जाते हैं और इनमें जीवाश्म भी मिलते हैं। साइकस के सूक्ष्म जीवाणुपर्णों पर लघु जीवाणुधानियाँ उपस्थित होती हैं। अभ्यक्ष तल पर, उपाक्ष तल पर, किनारों पर और कक्ष में। The microsporangium in Cycas microsporophylls is present on abaxial side. Cycas में नर तथा मादा दोनों पौधे, नर तथा मादा पौधे अलग अलग होते हैं। नर पौधों में बहुत से सूक्ष्म बीजाणुपर्ण के साथ मिलकर नर शंकु का निर्माण करते हैं। सूक्ष्म बीजाणुपर्णों के निचली अर्थात अपाक्ष एबैक्सियल तल पर बहुत सी बीजाणुधानियाँ विकसित होती हैं। इनमें सूक्ष्म बीजाणुओं का निर्माण होता है। साइकस के बीजांड में निम्नलिखित ऊतकों में से कौन सा हैप्लॉयड है? इंटेगुमेंट, न्यूसेलस, भ्रूणकोश, उपरोक्त में से कोई नहीं। Which of the following tissue in Cycas ovule is haploid? Integument, nucellus, endosperm, none of these. Cycas का बीजाणु ऋजु एक स्तरीय अवृंत या छोटे वृंत वाला होता है। साइकस का बीजाणु पादप जगत का सबसे बड़ा बीजाणु व्यास 6 से 7 सेंटीमीटर है। साइकस के न्यूसेल्स की एक कोशिका गुर बीजाणु मातृकोशिका में विभेदित हो जाती है, अर्थात अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप अगुणित मेगास्पोर बनाते हैं। बीजांड द्वार की ओर से के 3 मेगास्पोर नष्ट हो जाते हैं, जबकि नीचे का सक्रिय मेगास्पोर में बार बार विभाजन होता है, जिससे मादा गैमेटोफाइट या इंडोस्पर्म का विकास होता है जो अगुणित होता है। ध्यातव्य है कि जिम्नोस्पर्म का भ्रूणपोष अगुणित तथा एंजियोस्पर्म का भ्रूणकोष त्रिगुणित होता है।
इन्वर्टेड ओमेगा के आधार के आकार के संवहन पूल रिंग पाए जाते हैं। साइकस के रेकिस में, साइकस के पर्णक में, साइकस की जड़ में, पाइनस की पत्तियों में। Inverted omega shaped ring of vascular bundle is found in किसमें पाया जाता है? तो रेकिस ऑफ साइकस। साइकस के पौधों की पत्तियों में रेकिस भाग में संवहन बंडल इस प्रकार व्यवस्थित होते हैं कि ये इन्वर्टेड ओमेगा आकार के दिखाई देते हैं। कौन सा कथन साइकस के लक्षण का वर्णन नहीं करता है? दो तरह की पत्तियां, मोनोसिलस कील आकार माइक्रोस्पोरोफिल, जड़ में माइकोराइजा संगति। तो which statement does not explain the feature of the Cycas? कौन ऐसा है जो साइकस के फीचर को एक्सप्लेन नहीं करता, वो आपको बताना। साइकस जिम्नोस्पर्म संघ का एक सदस्य है। इसमें दो प्रकार की पत्तियां, सामान्य पत्ती तथा सल की पत्ती पाई जाती है। साइकस में प्रत्येक माइक्रोस्पोरोफिल कांठिल, चपटा व त्रिकोणीय होता है। इसमें अंतस्थ छोर पर एक लंबी व नुकीली आद्य स्फीतिका बनता है तथा इसमें मुसला जड़, अपस्थानिक जड़ और कोरेलॉइड जड़ पाई जाती है। कोरेलॉइड जड़ें नकारात्मक गुरुत्वानुवर्ती होती हैं। इन जड़ों में के कार्टेक्स में नीली हरी शैवाल, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले बैक्टीरिया तथा इनकी जड़ों में कुछ कवकों के साथ माइकोराइजल संबंध होता है। साइकस का पौधा एक लिंगाश्रयी है, अर्थात नर मादा शंकु व मादा शंकु अलग अलग पौधों पर विकसित होते हैं। निम्न में से कौन सी जात हेप्लोजाइलान तथा डिप्लोजाइलान नामक दो उपजातियों में विभक्त की जाती है? साइकस, पाइनस, इफेड्रा और Psilotum. Which of the following genus has been divided into the two sub genera named Haploxylon and Diploxylon? ठीक, तो कौन हो जाएगा? पाइनस। पाइनस वंश के दो उपवंशों हेप्लोजाइलान तथा डिप्लोजाइलान में विभक्त किया जाता है। पाइनस की जड़ों में साइकस, पाइनस की जड़ में जाइलम का आकार होता है। पाइनस की जड़ में जाइलम का आकार होता है, तो आप कहेंगे वाई आकार का होता है। कैसा होता है? वाई शेप्ड का होता है। A Pinus root shape of xylem is Y shaped. Pinus की जड़ में पाए जाने वाले जाइलम एक्सार्च प्रकार के होते हैं तथा प्रोटोजाइलम द्विविभाजित होकर एक वाई के आकार जैसी संरचना बनाते हैं। प्रोटोजाइलम के दोनों भुजाओं के बीच में एक रेजिन नलिका पाई जाती है। जाइलम केवल वाहिकाओं से बना होता तथा उससे वाहिकाएं अनुपस्थित होती हैं। पाइनस के अंकुर की जड़ पर है? पाइनस के अंकुर की जड़ पर होता है शैवाल, कवक, बैक्टीरिया, इनमें से कोई नहीं। तो आप कहेंगे फंजाई यानी कवक। ठीक, उसके बाद आ जाते हैं इस तरफ और इस तरफ आते हैं, तेजी से ख़त्म करते हैं। पाइनस के मूल रोम बहुत कम विकसित होते हैं तथा जड़ की बाह्य सतह कवक तंतुओं से ढकी होती है। इसमें कवक मूल कहते हैं। कवक मूल की अनुपस्थिति में पाइनस के अंकुर या नवोद्भिद की मृत्यु दर बढ़ जाती है। कवक मूल में उपस्थित कवक मुख्यतः बेसिडियोमाइसिटीज वर्ग के सदस्य जैसे कि एमेंसिया, बोलेटस, ठीक, क्लेवेरिया आदि हैं। इनका जड़ के साथ सहजीवी संबंध होता है। पाइनस में बीजांड का प्रकार है एनाट्रोपस, आर्थोट्रोपस, कैमिलोट्रोपस और circinotropous. The type of the ovule of Pinus is ornithotropous. ठीक है, अन्य जिम्नोस्पर्म की भांति पाइनस में बीजांड भी ऋजुमुखी तथा एक अध्यावरणी होता है, जिनमें बीजांडकाय, अध्यावरण, बीजांड द्वार आदि संरचनाएं होती हैं। पाइनस में परागकण किस अवस्था में स्फुटित होता है? 2 कोश की अवस्था में, 3 कोश की अवस्था में, 4 कोश की अवस्था में, 5 कोश की अवस्था में। In Pinus pollen grain dehisces at 2 cell stage, 3 cell stage, 4 cell stage. तो आप कहेंगे 4 सेल स्टेज। पाइनस में माइक्रोस्पोर का अंकुरण इन सीटू होता है, अर्थात इनका अंकुरण माइक्रोस्पोरेंजियम में ही शुरू हो जाता है। माइक्रोस्पोर सर्वप्रथम एक अनुप्रस्थ विभाजन द्वारा एक छोटी प्रोथैलियल कोशा तथा एक बड़ी एपिकल कोशा में बंट जाता है। एपिकल कोशा दोबारा विभाजित होकर के एक द्वितीयक प्रोथैलियल कोशा तथा एक पुंधानी कोशा बनाती है। पुंधानी कोशा कुछ समय बाद विकसित होकर के एक जनन कोशा तथा एक ट्यूब कोशा बनाती। पाइनस में 4 कोश की अवस्था में माइक्रोस्पोर माइक्रोस्पोरेंजियम से स्वतंत्र हो जाता है, अर्थात स्फुटित होते हैं तथा वायु द्वारा ये 4 कोश के नर गैमेटोफाइट बीजांड के पॉलन चैम्बर में पहुंच जाते हैं, जहां इसका शेष विकास होता है। किस जिम्नोस्पर्म में बीजांडधर शल्कें पाई जाती हैं? आपको बताना किस जिम्नोस्पर्म में बीजांडधर शल्क पाई जाती हैं, साइकस में, पाइनस में, इफेड्रा में या ऑरिकेरिया में। तो आप कहेंगे यहाँ पे सही आंसर होगा पाइनस के प्रत्येक स्त्री शंकु अनेक गुर बीजाणुपर्णों से निर्मित होता है। प्रत्येक गुर बीजाणुपर्ण मेगास्पोरोफिल एक संयुक्त संरचना है जो 2 शल्कों से निर्मित है, सहपत्र शल्क तथा बीजांड शल्की तथा बीजांडधर शल्क। बीजाणुधर शल्क भूरे रंग के दृढ़ काष्ठीय संरचनाएं हैं जो सहपत्र शल्क की अपाक्ष सतह पर संलग्न होती है। प्रत्येक बीजाणुधर शल्क की आकृति लगभग त्रिकोणीय होती है। ठीक, इसका ऊपरी चौड़ा तथा मोटा भाग एपोफाइसिस कहलाता है। पाइनस में बीजाणुधर शल्क भाग होते हैं। बीजांड के, बौनासूट के, माइक्रोस्पोरोफिल के और मेगास्पोरोफिल के। तो आपका आंसर होगा मेगास्पोरोफिल के। पाइनस का बीजाणुधर शल्क निम्न में से किसका भाग होता है? तो आप कहेंगे पाइनस का बीजाणुधर शल्क जो होता है यह the ovuliferous cell scales of Pinus is a part of which of the following. तो आप कहेंगे मेगास्पोरोफिल का। किसका होता है? मेगास्पोरोफिल का होता है। एक शल्क जो मादा स्ट्राबिलस या शंख से अगुणित एक बीज को धारण करता है उसे बीजाणुधर शल्क कहा जाता है। यह सर्पिलाकार काष्ठी शल्क जो शंकु का निर्माण करता है के कक्ष में पाया जाता है। यह एक उच्च स्तर का विशेषीकृत महाबीजाणुपर्ण है जो जायांग का समजात होता है। पिक्नोजाइलिक काष्ठ पाई जाती है। पिक्नोजाइलिक काष्ठ पाई जाती है साइकस में, पाइनस में, बरगद में, सोरिया रोबस्टा में। तो आपको बताना है किस में पाई जाती है। तो आपका आंसर होगा Pycnoxylic wood is found in Cycas, Pinus. Pinus में पाई जाती है। पाइनस के तने में एक ही एधा वलन सक्रिय बना रहता है जिसे एक दारुक स्थित यानी मोनोजाइलिक कंडीशन कहते हैं। इससे बना द्वितीयक जाइलम दृढ़ होता है जिससे सघन दारुक काष्ठ कहते हैं। पाइनस की काष्ठ है सघन दारुक, विरल दारुक, दोनों उपर्युक्त में से कोई नहीं। The wood of the Pinus is, तो आप कहेंगे कैसा होता है? पेक्नोजाइलिक होता है। कैसा होता है? पेक्नोजाइलिक होता है। पाइनस एक अनावृत बीजी पौधा है। यह कोनिफेरल्स गण आर्डर के अंतर्गत आता है। इसके काष्ठ सघन दारुक तथा एकादि दारुक होती है, जबकि साइकस में काष्ठ एकादि दारुक, बहुदारुक, असामान्य द्वितीयक वृद्धि के तथा विरल दारुक होती है। पाइनस के काष्ठ का एक मुख्य लक्षण सैनियों की पट्टियों की उपस्थिति। पाइनस वर्गीकरण में निम्न किस समूह की कोट में आता है? पाइनस वर्गीकरण में निम्न किस समूह की कोट में आता है? तो आप कहेंगे कोनिफेरेल्स में।
पाइनस का कास्ट होता है पेक्नोजाइलिक, मोनोजाइलिक, पोरस और ring porous. Wood of the Pinus is pycnoxylic. दो निडल के साथ बौनी टहनी पाई जाती है पाइनस जियार्डियाना में, पाइनस लोंगिफोलिया में, पाइनस मोनोफाइला में, पाइनस सिल्वेस्ट्रिस में। तो किस में पाई जाती है? तो आप कहेंगे पाइनस सिल्वेस्ट्रिस में। पाइनस में पत्तियां दो रूपी होती हैं। पहला शल्कपत्र जो लंबे और बौने प्ररोह दोनों पर पाई जाती हैं तथा दूसरा पर्णदल जो केवल बौने प्ररोह पर पाई जाती है। ऐसी पत्तियां युक्त बौना शाखा को वर्णित दल क्या कहते हैं? पर्णित दल पुट कहा जाता है। पाइनस की विभिन्न प्रजातियों में इनकी संख्या भिन्न भिन्न होती है, जिसका विवरण निम्नवत। एक पर्णी पाइनस मोनोफाइला, द्विपर्णी पाइनस सिल्वेस्ट्रिस या पाइनस मर्क्यूसी, त्रिपर्णी पाइनस जियार्डियाना या पाइनस लांगिफोलिया और पंचपर्णी पाइनस एक्सेला या पाइनस वैलिचियाना। तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है कोयला से, पेट्रोलियम से, सेरावुड से या पाइनस से। तो आप कहेंगे पाइनस से। तारपीन का तेल पाइनस से प्राप्त किया जाता है। पाइनस वृक्षों में रेजिन नामक एक पदार्थ प्राप्त होता है जिसे डिस्टिलेशन यानी आसवन से तारपीन प्राप्त किया जाता है। तारपीन का उपयोग पेंट, पॉलिश आदि के विलायक के रूप में किया जाता है। इससे कपूर, टारपिनॉल एवं अन्य बहुमूल्य औषधियाँ बनाई जाती हैं। रेजिन और तारपीन प्राप्त किए जाते हैं। रेजिन और तारपीन प्राप्त किए जाते हैं, आपको बताना है रेजिन और तारपीन प्राप्त किए जाते हैं तो इफेड्रा से, साइकस से, रेजिन एंड पाइनस से, इनमें से कोई नहीं। तो रेजिन एंड तारपीन प्राप्त किए जाते हैं कहाँ से? तो आप कहेंगे पाइनस से प्राप्त किए जाते हैं। और मैंने अभी ऊपर आप इसके बारे में डिस्कस किया था। तो कुल मिला जुला करके आपके जो हैं इस प्रैक्टिस पेपर में 39 क्वेश्चन लिए गए थे। अगले प्रैक्टिस पेपर में और प्रश्न लिए जाएंगे। आप तेज़ी से देखते रहें, अपने मित्रों को शेयर करते रहिए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।